जानिए, शिव भक्त रावण ने की एक गलती और स्थापित हो गए शिवलिंग। रामायण काल में रावण जब शिवजी से अमरता का वरदान पाने के लिए तपस्या कर रहा था, तब शिवजी ने प्रसन्न होकर रावण को एक शिवलिंग दिया, जिसे आत्मलिंग कहा जाता है। इस आत्मलिंग के संबंध में शिवजी ने रावण से कहा था कि इस आत्मलिंग को लंका ले जाकर स्थापित करना, लेकिन एक बात का ध्यान रखना कि इसे जिस जगह पर रख दिया जाएगा ये वहीं स्थापित हो जाएगा। अतः यदि तुम अमर होना चाहते हो तो इस लिंग को लंका ले जाकर ही स्थापित करना। रावण इस आत्मलिंग को लेकर चल दिया। सभी देवता ये नहीं चाहते थे कि रावण अमर हो जाए, इसलिए भगवान विष्णु जी ने छल करते हुए वे शिवलिंग रास्ते में ही रखवा दिया। जब रावण को विष्णु जी के छल का समझ आया तो वे क्रोधित हो गया और इस आत्मलिंग को नष्ट करने का प्रयास किया। क्रोधित रावण ने अपने अंगूठे से शिवलिंग को दबा दिया, जिससे उसमें गाय के कान गोकर्ण जैसा निशान बन गया। ये स्थान गोकर्णनाथ के नाम से प्रसिद्ध है। जहां वो आत्मलिंग रखा गया उसे बैजनाथ ज्योतिर्लिंग माना जाता है। उसी समय दक्षिण भारत में इस शिवलिंग की स्थापना हो गई थी। भारत के दक्षिण भाग के कर्नाटक राज्य में उत्तर कन्नड़ जिला है। इस जिले की भटकल तहसील में ही मुरुदेश्वर मंदिर है। ये मंदिर अरब सागर के तट पर बना हुआ है। समुद्र तट होने की वजह से यहाँ का प्राकृतिक वातावरण हर किसी का मन मोह लेता है। धन्यवाद।